हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्लास 9th की मैथ से एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 9 लेकर के आया हूं। इस वीडियो में हम क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को ध्यान से देखिए और अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन है, look at several examples of rational numbers in the form p upon q where q is not equal to 0, where p and q are integers with no common factor other than 1 and having terminating decimal representation under bracket expansion. Can you guess what property q must satisfy? यहाँ पर देखो, जो रिप्रेजेंटेशन और एक्सपेंशन है ना, यहाँ पर दोनों का मतलब एक ही है। जो डेसिमल के बाद के नंबर आप लिखते हो उसे चाहे आप एक्सपेंशन बोल लो चाहे रिप्रेजेंटेशन बोल लो, इसलिए ये चीज ब्रैकेट में दिया गया है, ठीक है। दूसरी बात, ये जो दिया गया है where p and q are integers with no common factor other than 1, ये एक प्रकार से rational number की डेफिनेशन में ही होता है। rational number की एक प्रकार से कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, यानी कि उसकी डेफिनेशन होती है। अब यहाँ पर p upon q जो होता है वो कोई rational number होता है। आप यहाँ पर बहुत सारे rational number लो, उसमें से ऐसे rational number चूज करो जिनका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग हो। तो फिर आप बताओ कि ऐसे rational number जिनका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग है तो उसमें Q कौन सी प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है, ये बताना है हमें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे सॉल्यूशन। अब यहाँ पर एग्जाम्पल आप अपने मन से ले सकते हो, जैसे कि let some example are 1/2, 2/5, 3/5 and 4/10 etc। ठीक है, मैं कुछ ये एग्जाम्पल ले रहा हूं in the form of p over q where q is not equal to 0। ठीक है, तो आपने क्या कर लिया, देखो एक नंबर ले लिया 1/2, 1/2 एक rational number है, p upon q के फॉर्म में होता है। 1/2 का जो आंसर आता है वो आता है 0.5। ठीक, एक आपने 2/4 ले लिया, इसका जो डेसिमल एक्सपेंशन आता है वो 0.4 आता है। एक आपने 5/3 ले लिया तो इसका जो डेसिमल एक्सपेंशन आता है वो 0.6 आता है। एक आपने ले लिया 4/10, इसका जो डेसिमल एक्सपेंशन आता है वो 0.4 आता है। ठीक है, ये उनके डेसिमल एक्सपेंशन हो गए। तो आप ऐसे कोई भी नंबर ले सकते हो जो आपको लगता है कि इसका डेसिमल एक्सपेंशन क्या होगा, टर्मिनेटिंग होगा। तो आप देखो ये जो नंबर्स हैं इनका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग है, तो Q में क्या प्रॉपर्टी रही होगी, जो Q है उसकी क्या प्रॉपर्टी रही होगी जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही होगी। तो मैं आगे लिखाता हूं, the property of Q must satisfy that Q have only power of 2 or power of 5 or both। देखो अब ये तो हमारा आंसर हो गया, लेकिन सर ये power of 2, power of 5 या बोथ ये क्या है, ये हमको समझ में नहीं आया। तो मैं बताता हूँ। देखो जैसे ये 1/2 है, इसका जो क्यू है वो 2 है। अगर हम 2 के प्राइम फैक्टर फाइंड करें तो क्या होगा, 2। अब देखो एक 2 आया है तो 2 के पावर कितना होगा, 1 होगा। अब बोलो सर 2 1 2 भी तो होता है, है ना, 1 भी होता है, लेकिन 1 एक प्राइम फैक्टर नहीं है। हम तो यहाँ पर बात करें प्राइम फैक्टर्स की, तो 1 हटा देंगे। अब देखो एक अगर 2 है तो उसको राइट कर सकते हैं 2 raise to the power 1। तो यही बोला है कि पावर ऑफ 2, ऐसे 2 raise to the power 3, 2 raise to the power 4 ऐसे आ सकता है, तो 2 के पावर में आएगा। एक तो ये हो गया। दूसरा अगर हम 5 की बात करें और इसके प्राइम फैक्टर फाइंड करें तो 5 का प्राइम फैक्टर 5 होगा। अब 5 के पावर भी 1 राइट कर सकते हैं, तो ये हो गया पावर ऑफ 5, ये हो गया हमारा पावर ऑफ 5। ऐसे आगे चल के 5 square, 5 cubed, 5 raise to the power 4, तो वो 5 के पावर में आ जाएगी। अगर हम 10 की बात करें तो 10 के जो प्राइम फैक्टर होंगे वो 2 इंटू 5 होंगे। तो आप देखो 2 के भी पावर आ रहा है और 5 के भी पावर आ रहा है, तो यही यहाँ पे लिखा है बोथ। बोथ मतलब कि 2 raise to the power n and 5 raise to the power m। तो क्या हो सकता है वो देखो, या तो फिर ओनली पावर ऑफ 2 होगा, या तो फिर ओनली पावर ऑफ 5 होगा, या तो फिर only power of 2 into power of 5। Okay, यही होगा। इसके अलावा अगर कोई दूसरा नंबर आता है जैसे 3 आ गया, 7 आ गया, तो फिर वो नहीं सेटिस्फाई होगा। ठीक है, तो यहाँ पर कंडीशन क्या सेटिस्फाई हो गई, Q का जो प्राइम फैक्टराइजेशन है वो पावर ऑफ 2, पावर ऑफ 5 या बोथ फॉर्म में होना चाहिए। और हमारा आंसर क्या हो गया मैं फिर से बता देता हूँ। Let some example are 1/2, 2/5, 3/5 and 4/10 etc in the form of p upon q where q is not equal to 0. The property of q must satisfy that q have only power of 2 or power of 5 or both. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए thank you class.